Asslam o alakum, kese hai ap sab? Aaj main aap logon ke liye chicken alo k kabab ki recipe lekar aayi hoon. In kababon ko main ek cup chicken se banana sikhaungi aur ek cup chicken mein hamare नौ kabab bankar taiyar hue the. To is video ko last tak dekhiyega. Chalte hain hum recipe ki taraf. Yahan maine चार मीडियम आलू लिए जिसे नमक डालकर उबाल लिया था और इसको फ्रिज में रख दिया था पंद्रह से बीस मिनट ताकि इसकी मॉइस्चराइजिंग है वो ख़त्म हो जाए। इसे हम मैश कर लेंगे मैशर की मदद से। आलू हमारे मैश हो गए। एक कप चिकन जिसे मैंने नमक डालकर उबाल लिया था और इसे श्रेड कर लिया था, ये ऐड कर देंगे। एक मीडियम प्याज लिए जिसे चॉप कर लिए, ये ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून पिसी काली मिर्च, हाफ टेबल स्पून नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा क्योंकि मैंने नमक आलू और चिकन में ऐड कर दिया था पहले से। हाफ टेबल स्पून चाट मसाला, वन टेबल स्पून पिसा हुआ ज़ीरा, one tablespoon lemon juice, half teaspoon अजवाइन, वन टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया। यहीं पर हरा धनिया पुदीना लेंगे। हरा धनिया हाफ कप, पुदीना थ्री टेबल स्पून और चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्चें इसे ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों की मदद से।
थोड़ा सा कबाब का मसाला उठाएंगे और हाथों पर मैंने तेल लगा लिए। इससे बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होंगे कबाब हमारे और टूटेंगे भी नहीं। इसे हम अपने हिसाब से शेप दे देंगे। इसी तरह मैं सारे कबाब बना लूँगी। यहीं पर मैं एक और कबाब आपको बनाकर दिखा देती हूँ। थोड़ा सा हमने मसाला लिया, जिसे पेड़े की तरह बनाया और देखिए कितनी जल्दी बनकर तैयार हुआ है। और फिर इसे प्रेस कर देना है हथेली पर और प्रेस करने के बाद इसे हम इस तरह शेप दे देंगे। आपको अगर बड़ा चाहिए तो आप इसे बड़ा भी कर सकते हैं। ये देखें, बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होते हैं इस तरह। हमारे सारे कबाब रेडी हो गए और इस मसाले में हमारे नौ कबाब बनकर रेडी हुए हैं। यहीं पर हम एक अंडा ले लेंगे, जिसमें हाफ़ टी स्पून काली मिर्च ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। अंडा हमारा फेंट चुका है। यहीं पर मैं ब्रेड क्रम्स लूँगी, हाफ़ कप। इससे बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं कबाब। अगर आप चाहें तो इसे ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। यहीं पर मैं एक कबाब उठाऊंगी और इसे अंडे में डिप कर दूंगी और इसे ब्रेड क्रम्स में ऐड कर दूंगी। इसी तरह सारे कबाबों पर ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे। यहीं पर मैंने पैन ले लिया है, जिसमें हाफ़ कप ऑयल ऐड कर दिया है। लो फ्लेम पर रखा है इस पैन को। इसी में कबाब शामिल कर देंगे और एक साइड को तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। चार मिनट हो गए, अब मैं इसे टर्न कर लूँगी स्पून की मदद से। आराम से करिएगा, कहीं छींटे हाथ पर ना आ जाए। बहुत ख्याल से करना पड़ता है हमें फ्राई पैन में। अब इस साइड को भी तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर फ्राई कर लूँगी। कबाब हमारे फ्राई हो गए, इन कबाब को मैं निकाल लूँगी और इसी तरह तमाम कबाबों को फ्राई कर लूँगी। फिर इसे डिश आउट करके मैं आपको दिखाती हूँ।
तो फाइनली हमारे आलू chicken k kabab बनकर रेडी हो गए हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे comment box में बताएं कैसे बनकर तैयार हुए। बहुत ही कम चीज़ों से chicken kabab बनाना सिखाया मैंने आपको। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दें और मेरे चैनल पे न्यू है तो इसे सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। जब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।